हेलो दोस्तों, let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर अभी सुबह का टाइम है, इसलिए सब लोग सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर तभी यहाँ पर पिंकी की आँख खुल जाती है। हाँ, सुबह हो गई है क्या? अरे हाँ, तो सुबह हो गई है, सूरज भी निकल आया है और हम अभी तक सो रहे हैं। चलो जाके देखती हूँ भाभी जग रही हैं कि सो रही हैं। अरे ये क्या, यहाँ पर तो भाभी भी सो रही है। अरे भाभी तो हमेशा ही सोती रहती है, मुझसे पहले तो उठती ही नहीं है। पता है कि मेरी हालत ऐसी है फिर भी। चलो कोई बात नहीं, जाती हूँ रसोई में, मैं ही कुछ काम धंधा कर लेती हूँ। भाभी को बाद में जगा दूंगी, नहीं तो बोलेंगी कि मैं परेशान कर रही हूँ। अरे लेकिन इस हालत में मैं कौन सा काम करूँ, मुझसे तो कोई भी काम नहीं हो पाता है, मैं क्या करूँ। हाँ चलो झाड़ू लगा लेती हूँ, वो तो मैं धीरे धीरे कर ही लूँगी, उसमें ज़्यादा मेहनत नहीं है। चलो चलो जाके जल्दी से रसोई में झाड़ू लगा लेती हूँ। और फिर यहाँ पर पिंकी रसोई में झाड़ू लगाने लगती है। हम्म, अरे मुझसे झुका भी नहीं जा रहा है अच्छे से, पता नहीं मेरी डिलीवरी कब होने वाली है। चलो ज़्यादा नहीं सोचती हूँ, कितना सारा कचरा निकला है रसोई में, चलो जल्दी से भर के फेंक आती हूँ। और फिर यहाँ पर पिंकी कचड़े को भरने लगती है बर्तन में। अरे ये ज़रूर स्वीटी ने ही किया होगा, जब देखो कचरा करती रहती है लड़की। और फिर यहाँ पर पिंकी कचड़े को भरकर लेके जाने लगती है। अरे पर मैं इसे कहाँ फेंकूं, चलो बाथरूम के पीछे ही फेंक देती हूँ। अरे ये क्या, यहाँ पर इतना सारा छीछी किसने किया है बाथरूम के पीछे? आखिर ये किसकी हरकत हो सकती है? अरे ये जरूर मुन्ना ने ही किया होगा, उसे बाथरूम में बैठने से पता नहीं क्या मसला रहता है, जब देखो यहाँ पर छीछी कर देता है। ये लड़का भी ना मुझे बहुत ही ज्यादा परेशान करता है, अब इसे भी साफ करना पड़ेगा। जाने तो वैसे भी अभी मैं झाड़ू लगाते लगाते बहुत ही ज्यादा थक गई हूँ, यहीं पर कचरा फेंक देती हूँ, बाद में साफ कर दूंगी। हाँ नहीं तो। अरे ये मुन्ना भी ना मुझे बहुत ही ज्यादा परेशान करता है, आज मैं उसे खूब डांट लगाऊंगी। जब देखो यहाँ पर छीछी कर देता है, यही सामने बाथरूम है, उसमें नहीं जाता है करने के लिए। रुक जा, आज मैं उसे बताती हूँ। यहाँ पर एक चोर पिंकी को खड़ा हुआ देख रहा होता है।
अरे भाई ये क्या, ये तो प्रेग्नेंट महिला है। अरे वाह, इसने कितना ज़्यादा अच्छा मंगलसूत्र पहन रखा है। चलो चलो जाके जल्दी से छीन लेता हूँ। लगता है सब लोग सो रहे हैं, ये मेरा क्या बिगाड़ पाएगी, खुद को तो संभाल नहीं पा रही है। <laughs> चलो चलो जल्दी से जाता हूँ, ये मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगी।
अरे चलो मैं जाती हूँ। अरे अरे तुम कौन हो, यहाँ पर क्या कर रहे हो, बताओ मुझे।
अरे दिखाई नहीं दे रहा है क्या, मैं चोर हूँ और क्या। चलो जल्दी से मुझे अपना मंगलसूत्र दे दो।
अरे ऐसे कैसे अपना मंगलसूत्र दे दूं, मजाक कर रहे हो क्या? एक चपेट पड़ेगी तो अकल ठिकाने आ जाएगा। हम्म, बड़ा आया।
अरे तो इसका मतलब तुम ऐसे नहीं मानने वाली हो, तुम्हारे साथ जबरदस्ती करनी ही पड़ेगी।
अरे ऐसे कैसे ज़बरदस्ती करोगे? अरे अरे क्या कर रहे हो, क्या बदतमीजी है? अरे अरे मेरा मंगलसूत्र छोड़ो, क्यों छीन रहे हो मुझसे? जल्दी से छोड़ो मुझे। अरे तुम्हारी खैर नहीं तो छोड़ दो मेरा मंगलसूत्र, छोड़ो। सिद्धार्थ जी भाभी जल्दी से उठिए, देखिए।
अरे बेवकूफ औरत, जब तक कोई आएगा मैं तुम्हारा मंगलसूत्र छीन के भाग चुका हूँगा, समझे? चल जल्दी से मुझे मंगलसूत्र दे दे।
अरे नहीं दूंगी, नहीं दूंगी, समझे पड़े आए, मैं नहीं दूंगी। सिद्धार्थ जी जल्दी से उठिए, भाभी देखिए इस चोर को।
अरे सब लोग सो रहे, तुम्हारी आवाज कोई नहीं सुनेगा।
अरे ये तो छोटी मम्मी की आवाज ही कहाँ से आ रही है, चलो जाके देखती हूँ मैं। अरे अरे ये क्या, ये तो एक चोर है और ये तो छोटी मम्मी का मंगलसूत्र छीन रहा है। अरे मैं क्या करूँ, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, क्या करूँ चाची? अरे अरे स्वीटी तुम जग गए क्या बेटा? जल्दी से सिद्धार्थ जी को बुला के लेके आओ, देखो ये चोर मेरा मंगलसूत्र छीन रहा है जबरदस्ती।
हाँ बढ़िया, जल्दी से मंगलसूत्र मुझे दे दे, समझी क्या?
हाँ हाँ ठीक है, मैं अभी जाती हूँ। मम्मी मम्मी छोटे पापा जल्दी से उठो, जल्दी से उठो, देखो चोर चोर चोर, जल्दी उठो चोर। क्या क्या कहा चोर? अरे कहाँ?
अरे अरे स्वीटी क्या कह रही हो, कहाँ है चोर, बताओ मुझे जल्दी से। अरे चलो चलो सिद्धार्थ जल्दी से चलो देखते हैं। अरे हाँ भाभी।
अरे यहाँ ले हाँ चोर, जल्दी से आइए, जल्दी से आ जाइए, देखिए यहाँ पर।
अरे ये क्या, इस बच्ची ने तो सबको जगा दिया है, मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा। हट तो मुझे नहीं चाहिए मंगलसूत्र, भाग यहाँ से।
अरे अरे आ आ
चलो चलो जल्दी से यहाँ से भागता हूँ, नहीं तो मेरी खैर नहीं।
अरे ये क्या, चोर ने तो धक्का दे दिया चाची को, अब ठीक तो है ना?
अरे चलो चलो मैं यहाँ से जल्दी से भागता हूँ। और अरे पिंकी जी आप ठीक तो है ना, क्या हुआ आपको, जल्दी से उठ जाइए।
अरे सिद्धार्थ जल्दी से पिंकी को उठाओ।
अरे अरे पिंकी जी क्या हो गया, आप ठीक तो है ना, बताइए मुझे।
आ, अरे सिद्धार्थ जी आ,
अरे हाँ हाँ पिंकी जी मैं अभी आपको उठाता हूँ, आप ठीक तो है ना, क्या हुआ आपको?
आ, अरे बाप रे आ।
अरे पिंकी जी मैं उस चोर को छोड़ूंगा नहीं। अब पिंकी जी आपको ज्यादा चोट तो नहीं लगी ना, बताइए मुझे, बताइए। अरे उस चोर को मेरे हाथ में लगने दो, फिर मैं उसे बताता हूँ उसकी हिम्मत कैसे हुई। अरे स्वीटी तुमने चोर को देखा क्या, बताओ मुझे।
हाँ मैंने देखा है। अरे सिद्धार्थ जी आ आ हॉस्पिटल लेके चलिए मुझे। मामा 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 आ मुझे बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा है सिद्धार्थ जी। आ भाभी भाभी बचाइए मुझे। आ आ। अरे पिंकी संभालो अपने आप को। सिद्धार्थ मुझे लगता है कि पिंकी को हॉस्पिटल जल्दी से जल्दी लेके जाना पड़ेगा। चलो चलो हमें जल्दी से जाना पड़ेगा, तुम जल्दी से एम्बुलेंस को फोन लगा दो।
अ- अरे हाँ हाँ भाभी ठीक है, मैं अभी लगाता हूँ एम्बुलेंस को फोन। अरे मेरा फोन कहाँ पर है, देखता हूँ। अरे मैंने, अरे हाँ ये रहा, चलो जल्दी से फोन लगा देता हूँ मैं एम्बुलेंस वालों को। अरे पता नहीं वो लोग उठाएंगे कि नहीं इतनी जल्दी फोन सुबह सुबह।
हेलो, क्या बात है बताइए। अरे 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 एंबुलेंस भाई साहब जल्दी से यहाँ पर आ जाइए, इमरजेंसी है, जल्दी से एंबुलेंस लेके आ जाइए प्लीज़, बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है, मेरी पत्नी को हॉस्पिटल लेके जाना है, प्लीज़ आप लोग जल्दी से आ जाइए एंबुलेंस लेकर। अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, आते हैं, एड्रेस तो बता दो। अरे हाँ हाँ बताता हूँ बताता हूँ, तीस नंबर की गली में जल्दी से आ जाइए, ठीक है ना, वहीं पर आना है आप सबको, जल्दी से आ जाइए दो मिनट के अंदर, हम ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते हैं। अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, हम अभी जल्दी से एंबुलेंस लेकर आते हैं, आप फ़ोन रखिए। अरे अरे हाँ ठीक है ठीक है, जल्दी से आइए, मैं फ़ोन रखता हूँ। अरे बस वो लोग जल्दी से आ जाएं। भाभी मैंने फ़ोन लगा दिया एंबुलेंस वालों को, उन्होंने कहा है कि वो जल्दी से जल्दी आ रहे होंगे। पिंकी जी आप हिम्मत से थोड़ा काम लीजिए, ठीक है ना, कुछ भी नहीं होगा। पहले मैं आपको हॉस्पिटल पहुंचा दूं, फिर उस चोर को मैं देखता हूं, अगर मैंने उसे सलाखों के पीछे नहीं डलवाया ना तो मेरा भी नाम सिद्धार्थ नहीं।
और फिर यहाँ पर एंबुलेंस जल्दी से आ जाती है।
अ- अ- अरे देखिए भाभी एंबुलेंस आ गई है। अरे वाह, ये लोग तो बहुत ही ज़्यादा जल्दी आ गए। यहाँ पर, यहाँ पर भाई साहब, यहाँ पर आइए। अरे हाँ ये तो बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है, आप जल्दी से स्ट्रेचर पर लेटा दीजिए पेशेंट को। अरे हाँ ठीक है ठीक है, हम अभी लेटाते हैं। अरे पिंकी जी आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, देखिए एंबुलेंस आ गई है, हम आपको जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं।
सिद्धार्थ जी मुझे जल्दी से हॉस्पिटल लेके चलिए।
चलिए भाई साहब।
चलो चलो मैं भी जल्दी से जाती हूँ, मुझे भी चाची के साथ जाना है। चलो मुन्ना तुम भी चलो। चलो चलो मैं चाची की मदद करती हूँ, आ जाइए चाची, जल्दी से एंबुलेंस के अंदर बैठ जाइए, आपको कुछ भी नहीं होगा, आपको डरने की जरूरत नहीं है, मैं आपके साथ हूँ। चलो चलो मैं जल्दी से बैठ जाती हूँ एंबुलेंस में।
अरे बहन जी आप हिम्मत से काम लीजिए, ठीक है ना, हम आपको जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पहुंचा देंगे, आप बस हिम्मत रखिए। चलिए जल्दी से अंदर बैठ जाइए। चलिए इनके परिवार वाले कौन है, जल्दी से आप सब भी बैठ जाइए, ठीक है ना, हमें जल्दी से जाना होगा, बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है, लगता है बहुत ही ज़्यादा चोटें आई हैं, लेकिन मुझे थोड़ा धीरे धीरे चलाना पड़ेगा एंबुलेंस, ठीक है ना। अरे हाँ हाँ ठीक है भाई साहब। अरे ठीक है फिर जल्दी से बैठ जाइए आप सब भी, मैं जा रहा हूँ स्टार्ट करने के लिए एंबुलेंस। चलो चलो मुन्ना जल्दी से उतरो, चलो हम भी जल्दी से एंबुलेंस में बैठते हैं। चलिए भाभी आप भी जल्दी से आ जाइए, ठीक है ना, हमें जल्दी जाना होगा।
और फिर यहाँ पर सिद्धार्थ बैठ जाता है एंबुलेंस में। चलो चलो मैं भी बैठ जाती हूँ जल्दी से।
अरे आप लोग पेशेंट का अच्छे से ख्याल रखना, ठीक है ना, मैं जा रहा हूँ एंबुलेंस स्टार्ट करने के लिए, आप लोग अच्छे से पकड़ के रखना, नहीं तो कुछ ऊंच नीच हो गया।
और फिर यहाँ पर एंबुलेंस चली जाती है।